Hello everyone, amit tiwari for AmitTiwari dot net और आज का वीडियो अलग है। ये साल है 2024। इस साल में SEOs के सामने पहला चैलेंज वेबसाइट को रैंक कराना नहीं है, बल्कि वेबसाइट को index कराना है। बहुत सारी वेबसाइट्स अपने बहुत सारे पेजेस को index नहीं करा पाती हैं और इस इंडेक्सिंग का रीजन हमेशा वेबसाइट के कंटेंट का ओवरऑल खराब होना या वेबसाइट के कंटेंट की क्वालिटी का खराब होना नहीं है। कई बार Google सिंपली अच्छे यूआरएल्स को भी index नहीं करता है। इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन आज से दो साल पहले मैंने indexing api को यूज करके आप लोगों को बताया था, जिसमें आप फ्री की एक पाइथन स्क्रिप्ट को यूज करके पर डे अपने 200 से लेकर 2 लाख यूआरएल तक को Google को प्रोवाइड कर सकते थे और Google उन सारे यूआरएल्स में से 80 टू 90% यूआरएल्स को index कर लेता था। इस तरीके ने हमारे बहुत सारे क्लाइंट्स को हेल्प किया, आप लोगों की बहुत सारी हेल्प की और बहुत सारे ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स ने अपने मिलियंस ऑफ यूआरएल्स को index कराया, जो हेल्पफुल कंटेंट था, जो यूजफुल कंटेंट था, राइट। Google ने इस एपीआई के पर कतरने शुरू किए और धीरे-धीरे एक साल के अंदर Google ने इन यूआरएल्स का नंबर घटाकर स्ट्रिक्टली 100 कर दिया। लेकिन फिर भी आप एक से ज्यादा अकाउंट्स को बनाकर अपने 1000 यूआरएल्स तक को Google को indexing api के जरिए सबमिट कर सकते थे और इन 1000 यूआरएल्स में से 800-900 यूआरएल तक index हो जाते थे। अभी भी ये एपीआई वाला मेथड लोगों के लिए काम कर रहा था, ये सेफ था। हमने हमेशा आपको वही तरीका रेकमेंड किया है जो आप लोगों के लिए सेफ हो, जिससे आपकी वेबसाइट का नुकसान ना हो। इस मेथड को हम अपने क्लाइंट्स के साथ में यूज कर रहे थे और Google के डॉक्यूमेंटेशन भी स्ट्रिक्टली इस एक्शन को प्रोहिबिट नहीं कर रहे थे, इसे रोक नहीं रहे थे, इसीलिए हम इस एपीआई मेथड को आराम से यूज कर रहे थे। 12 सितंबर को Google ने indexing api के यूजेस में कुछ रिस्ट्रिक्शन लगाए हैं और इसके डॉक्यूमेंटेशन में चेंज किया है, जो हमें क्लियरली बताता है कि आगे Google हमसे इस indexing api का किस तरह का यूज चाहता है और हम किस तरीके से इसे यूज नहीं कर सकते हैं। सबसे पहला चेंज है कि अब Google स्पेसिफाई कर रहा है कि आप सिर्फ और सिर्फ इवेंट्स और जॉब पोस्टिंग टाइप के कंटेंट के लिए यूआरएल ही आप इस indexing api के जरिए सबमिट कर सकते हैं। किसी भी और दूसरे टाइप का यूआरएल अगर आप सबमिट करते हैं इस indexing api के जरिए तो वो Google की स्पैम पॉलिसीज के अगेंस्ट माना जाएगा। यस, google indexing API में किसी भी और दूसरे टाइप के यूआरएल के सबमिट करने को स्पैम मान रहा है। इट्स अनफेयर बिकॉज अगर Google ये समझता है कि जितने भी यूआरएल सबमिट किए जा रहे हैं वो index करने लायक नहीं है, तो वो चाहे जिस मेथड से हम सबमिट करें उन्हें index नहीं किया जाना चाहिए। अगर मैं किसी यूआरएल को Google Search Console के साइट मैप फीचर के जरिए सबमिट कर रहा हूं और आप उसे index नहीं कर रहे हैं, लेकिन जब मैं indexing api के जरिए सबमिट करता हूं और आप फिर आप index कर लेते हैं, इसका मतलब है कि Google के अपने इंडेक्सिंग सिस्टम में प्रॉब्लम है, SEO के साथ में प्रॉब्लम नहीं है, कंटेंट हमारा ठीक है।
बट खैर गूगल मान रहा है। अब गूगल का ये जो indexing api का डॉक्यूमेंटेशन पेज है, ये क्लियर रेड वर्ड्स में वार्निंग दे रहा है कि अगर आप अपने यूआरएल्स को सबमिट करते हैं indexing api के जरिए तो उनकी वेब स्पैम टीम इन यूआरएल्स को अब से चेक करेगी और अगर कुछ ऐसे यूआरएल्स मिलते हैं जो जॉब पोस्टिंग या फिर इवेंट टाइप के नहीं है तो गूगल इसे स्पैम पॉलिसी के अगेंस्ट मानेगी और इस तरह के वेबसाइट्स के ऊपर एक्शन लिया जा सकता है। सो, गूगल के इस नए स्टैंड को देखते हुए हमने अपने इन दोनों वीडियोस को डाउन कर लिया है, इन स्क्रिप्ट्स को अपने सर्वर से हटा लिया है ताकि आगे आने वाले स्टूडेंट्स इन वीडियो को देखकर इन्हें फॉलो ना करें, यूज ना करें। और आप अगर अभी अपनी पाइपलाइन में इन दोनों स्क्रिप्ट्स को यूज कर रहे हैं या किसी भी ऐसे सिस्टम को यूज कर रहे हैं जो indexing api को यूज करके अपने अनइंडेक्स यूआरएल को सबमिट कर रहा है, तो आपको इमीडिएटली तुरंत बंद कर देना चाहिए अभी से। अगर आपकी कंपनी का कोई इंटरनल टूल है जो इस एपीआई को यूज करके नॉन इवेंट या जॉब पोस्ट टाइप के यूआरएल को सबमिट कर रहा है, प्लीज इसे यूज करना बंद कर दीजिए। हम अपने क्लाइंट्स के लिए बंद कर चुके हैं और आपको भी वार्न कर रहे हैं कि अब आपको इसे यूज नहीं करना चाहिए। इस रेड वार्निंग में एक खास मेंशन है जो शायद इस चैनल की तरफ हिंट कर रहा है। आज से 11 महीने पहले जब indexing api के ऊपर दूसरा अपडेटेड वीडियो मैंने किया था, जिसमें मैंने एक अपडेटेड स्क्रिप्ट आपको प्रोवाइड की थी, उस वीडियो में मैंने खास तौर पर मेंशन किया था कि अब आप गूगल की लिमिटेशन जो 200 यूआरएल पर अकाउंट वाली लिमिटेशन है, इससे बंधे हुए हैं। यानी कि जब आप indexing api को यूज करते हैं तो आप एक दिन में 200 यूआरएल ही सबमिट कर सकते हैं। लेकिन साथ ही में हमने अपने टेस्ट में पाया कि अगर आप एक से ज्यादा अकाउंट्स को बनाकर यूआरएल को सबमिट करते हैं तो गूगल 1000 यूआरएल तक ले सकता है और उन 1000 यूआरएल्स को लेकर उन्हें index कर सकता है। 80 टू 90% इंडेक्शन हो जाता था। Now I think Google team में से किसी एक ने इस ट्रिक को देखा है, इस वीडियो को देखा है और उसके फीडबैक के बेस पर उन्होंने खास तौर पर यहाँ पर मेंशन किया है कि अगर आप एक से ज्यादा अकाउंट्स को बनाकर इस तरह से होशियारी के साथ 200 से ज्यादा यूआरएल्स को सबमिट करते हैं तो वो भी गूगल के अपनी टर्म्स एंड कंडीशन के अगेंस्ट माना जाएगा और ऐसे वेबसाइट्स को पनिशमेंट नहीं दिया जाएगा, लेकिन उनकी indexing api के यूजेस को बंद किया जा सकता है। So clearly Google is completely against using this API. ये मेथड जब तक चला तब तक बहुत अच्छा चला। आज से 2 साल से हम इसे यूज कर रहे थे, तो 2 साल में बहुत सारी वेबसाइट्स ने अपना भला किया है। बट गोइंग फॉरवर्ड आपको इस एपीआई को यूज नहीं करना है अनलेस एंड अनटिल आप ट्रूली रियली में जॉब पोस्टिंग या फिर इवेंट टाइप के पेजेस के यूआरएल indexing api में सबमिट करना चाहते हैं। अगर आप फिर भी करना चाहते हैं तो आप इस मेथड को यूज कर सकते हैं, लेकिन हम इन दोनों वीडियोस को अपने चैनल से हटा रहे हैं ताकि कोई गलती से नया seo इसे रिस्क में ही यूज ना कर ले, ट्राई करने के लिए यूज करके अपनी वेबसाइट का नुकसान ना करे। अगर आपकी वेबसाइट पर इंडेक्सिंग की प्रॉब्लम है तो I will recommend कि आप हमारे साइट मैप के ऊपर जितने भी वीडियोस हैं उन्हें फॉलो करें। बेसिक seo की गाइडलाइंस को फॉलो करें, बेसिक SEO को पहले सीखें और इंडेक्सिंग और क्रॉलिंग और रेंडरिंग वाली प्रॉब्लम्स को अपनी वेबसाइट से हटाएं। जब भी किसी वेबसाइट में इंडेक्सिंग की प्रॉब्लम इस तरह से चालू होती है तो वेबसाइट की ओवरऑल क्वालिटी या स्ट्रक्चर इशू को भी शो करती है। सो आप अपनी वेबसाइट के ओवरऑल कंटेंट को अच्छा करें। और ये जो ब्लैक हैट वाली ट्रिक थी दो साल तक चली, बहुत अच्छा था, बहुत लोगों को फायदा हुआ, लेकिन अब यूज नहीं करना है। मिलते हैं अगले वीडियो में, किसी नई ट्रिक को लेकर आते हैं, कुछ और करते हैं जिससे आपकी वेबसाइट का ट्रैफिक बढ़े और हमारे क्लाइंट्स का भी ट्रैफिक बढ़े। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much watching this video. My name is Amit Tiwari from Amit Tiwari dot net and I will see you next time. Take care.